Hello everyone, welcome to Qushyka education. मैं हूं आपके एजुकेटर पूर्णिमा सिंह। मैंने M C M tech and M A sociology किया है, you ji C NET qualified हूँ sociology में। बाकी आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। तो आज हम करने जा रहे हैं sociology में Talcott Parson के बारे में, जो उनका फेमस और इम्पोर्टेंट कंसेप्ट है। तो स्टार्ट करते हैं उनके AGIL Framework से। देखो, उनका एक कीवर्ड है सोशल सिस्टम, जिसको आप ध्यान में रखेंगे। सोशल सिस्टम कोई भी सिस्टम हो सकता है। फैमिली जैसे एक सिस्टम है, ठीक है, गवर्नमेंट एक सिस्टम है, स्कूल एक सिस्टम है। तो किसी भी सिस्टम को वर्क करने के लिए कुछ फंक्शन करने के लिए कुछ चीज़ों की ज़रूरत होती है, ठीक है। तो उसको उन्होंने कहा AGIL Framework, ठीक है। ये क्या है, एक सोशियोलॉजिकल मॉडल उन्होंने डेवलप किया था। किसने? Talcott Parson ने। किसके लिए? Analyse the functional requirement of social system की। तो एजाइल में उन्होंने कहा था कि किसी भी सिस्टम को मेंटेन करने के लिए चार फंक्शन की ज़रूरत पड़ती है, उसकी स्टेबिलिटी को मेंटेन करने के लिए कि वो बना रहे और वो जीवित रहे, ठीक है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं फैमिली को ले लेती हूँ, ठीक है। फैमिली को एज ए सिस्टम ले लिया मैंने। अब फैमिली है, फैमिली में कोई भी प्रॉब्लम आई, किसी का आ, पैसे की बहुत कमी हो गई या आ, आ, कुछ क्राइसिस आ गए, तो उस में फैमिली किस तरीके से अपने आप को चेंज करती है, सरवाइव करती है, खुश रहती है, बेसिक रिक्वायरमेंट्स पूरी करती है, तो वो आ जाएगा एडेप्टेशन में। सेम इसी तरीके से सोसाइटी की बात करें, ठीक है, सोसाइटी भी एक सिस्टम है। कोविड के टाइम में हम इस लोगों को घर पे रहना पड़ा था, तो हमने वो जो चेंज आए थे उस टाइम पे कि सब कुछ ऑनलाइन करना पड़ रहा था, तो वो हमने हमारा एडेप्टेशन में आ जाएगा कि कोई चेंज आ रहा है, कुछ भी आ रहा है, हम कितनी किस तरीके से एडेप्ट करेंगे। गोल अटेनमेंट में अब सोसाइटी का या फैमिली का कोई ना कोई एक गोल होता है, है ना। जैसे सोसाइटी है, सोसाइटी का मेन गोल क्या है कि भाई सबको खाना मिले, सब अच्छे से रहें, प्यार प्रेम से रहें, बहुत ज़्यादा गरीबी ना हो, कोई भूखा ना रहे। तो गवर्नमेंट भी इन्हीं चीज़ों पे वर्क करती है, टैक्स लेती है, है ना, और पुअर लोगों पे स्पेंड करती है उसको, उसके लिए अलग अलग स्कीम लेके आती है। तो कुछ गोल भी होता है हर सिस्टम का, ठीक है ना। अब इंटीग्रेशन, अब आपस में फैमिली और सोसाइटी को भी, मतलब दोनों को लेके एग्जाम्पल आप चल सकते हैं समझने के लिए। इंटीग्रेशन यानी कि सोसाइटी में कोई डिस्टर्बेंस नहीं होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल सोसाइटी में मान लो गवर्नमेंट ही एक रिलीजन को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे दे, दूसरे को इंपॉर्टेंस ना दे, तो क्या होगा, ये लोग आपस में लड़ भिड़ेंगे, है ना, तो उससे स्टेबिलिटी गड़बड़ होगी। तो हमारा इंटीग्रेशन बहुत ज़रूरी है, उसके लिए हर सेक्शन पे फोकस रहना बहुत ज़रूरी है। लेटेंसी यानी कि जो भी आपकी values हैं, हर एक कंट्री का अपना एक कल्चर होता है, अपना एक सिस्टम होता है वर्क करने का, तो वो न्यू जनरेशन को ट्रांसफ़र होता रहे, यानी कि पैटर्न जो है मेंटेन होता रहे, उसके बारे में parson ने बात की है लेटेंसी में, ठीक है। तो ए से एडेप्टेशन, जी से goal attainment, integration and latency, pattern maintenance. Pattern maintenance के इन्होंने पांच वेरिएबल भी दिए हैं, वो भी आप देखकर जाएंगे। अच्छा, मैंने ना अनअकैडमी पे आप लोगों को रैपिड रिवीजन कराया है, जिसमें मैंने छः क्लासेस लेने का डिसाइड किया था। चार क्लासेस मैं ऑलरेडी ले चुकी हूँ। आज भी आपकी एमसीक्यू की यूनिट वन की class हो चुकी है। शाम को आज सेवन थर्टी पे, ठीक है, आपकी class है। ओके, एंड पार्ट थ्री कल आपकी class है सेवन थर्टी पे। ये दोनों ही क्लासेस होने वाली हैं। इसमें हम यूनिट टू के रिसर्च मेथोडोलॉजी के जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होंगे वो कवर करेंगे। एंड यहाँ पे पार्ट थ्री में भी हम जो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो कवर करेंगे थर्ड यूनिट के। तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं, एनरोल कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। जैसे ही आप लिंक को क्लिक करेंगे तो इस तरीके से वीडियो आएगा, जिसको आप नोटिफाई मी पे क्लिक करेंगे। जैसे ही मैं अनअकैडमी पे लाइव आऊँगी आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। ये लास्ट टाइम में रिवीजन करने के लिए आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होना होने वाला है, तो इन क्लासेस को आप ज़रूर अटेंड कीजिएगा। ओके, नेक्स्ट चलते हैं। parson का parson ने एक Action Framework भी दिया था, ठीक है ना। तो इन्होंने कहा था कि कोई भी एक्शन जो होता है, ठीक है, उसमें क्या रहता है कि भाई कोई भी काम हम कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल आप जेआरएफ के लिए या नेट के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, है ना, तो आपने जेआरएफ जेआरएफ के लिए क्यों कर रहे हो, ठीक है भाई मेरे को पीएचडी करनी है, प्लस मुझे कुछ थोड़े पैसे चाहिए, है ना, आपका एक गोल है। अब जेआरएफ करने के लिए आपका गोल है और आपको वो पीएचडी क्यों करनी है उसके लिए भी, और पीएचडी कैसे करनी है, किस तरीके से, लाइक पीएचडी नहीं जेआरएफ किस तरीके से करना है, पढ़ के करना है, किसी से पेपर दिलवाना है, पेपर लीक करवाना है, चीटिंग करनी है, ये आप पर डिपेंड करता है। अब आप ही वो पर्सन हो, आप ही वो एक्टर हो जो इसको करने वाले हो। तो इन्होंने इस बताया था कि कोई भी पर्सन होता है वो पहले अप्रोप्रिएट रिसोर्सेज सेलेक्ट करता है अपने डिज़ायर्ड गोल तक पहुंचने के लिए, उसके बाद वो डोमिनेंट values जो होती हैं उन उनको जस्टिफाई करता हुआ उसको वो करता है। तो इसमें इन्होंने तीन टाइप के इन्होंने motive बताए थे, ठीक है, तीन टाइप के एक्शन बताए थे और तीन टाइप की वैल्यू बताई थी। किसने, Talcott Parson ने। तो कोग्निटिव, कैथेटिक, इवैल्यूएटिव, याद रखेंगे ये तीनों ही motive, इंस्ट्रूमेंटल, एक्सप्रेसिव, मोरल, ठीक है, कोग्निटिव, एप्रिशिएटिव, मोरल, ये इस वी से V cam, I M, C C E, ये आपको याद होने चाहिए कि कौन से तीन थे। जैसे फॉर एग्जांपल ये दोनों दे दिए होंगे या कुछ एक ये ऐड कर देंगे यहाँ पे, तो ये तो क्या है, एक्शन है, motive नहीं है। तो आपको इस तरीके से थोड़ा सा ध्यान देते हुए इसको पढ़ना है।
आई होप सो ये वीडियो आपको यूज़फुल लगा होगा। अगर आपको किसी भी टॉपिक पे सोशियोलॉजी रिगार्डिंग वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। अगर वीडियो को लाइक करेंगे तो अच्छा लगेगा, एक मोटिवेशन बढ़ता है एज ए एजुकेटर। और अनअकैडमी पे मैंने आप लोगों के लिए रैपिड रिवीजन के लिए class लेनी है। आज आपकी एक class हो चुकी है, कल भी आपकी दो, आज भी एक class होगी सेवन थर्टी पी एम पे, तो उस class को अटेंड कीजिएगा। नीचे लिंक में, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, उसको क्लिक करके आप class में एनरोल हो सकते हैं। class बिल्कुल फ्री है। Thank you, have a nice day, may God bless you.